So, Hello दोस्तो, Welcome back to my channel and I hope आप सभी लोग काफी ज़्यादा बढ़िया होंगे तो दोस्तो, Finally, Xiaomi 11i and 11i Hyper Charge के बाद, Xiaomi 11T Pro 5G ये स्मार्टफोन इंडिया में 19th January को आफिसल तरीके से लॉंच होने वाला है और ये Amazon के उपर भी टीज हो गया है तो ये स्मार्टफोन आपको कुछ इस तरह का देखनी को मिलेगा जो कि आप वीडियो में देख सकते हो बाकी front and back दोनों में ही glass मिलने वाली है बीच की frame aluminium की दी जाएगी तो overall design काफी unique किसिम का यहाँ पे आपको देखनी को मिल जाएगा अब दोस्तों display की और बढ़ते हैं तो इसमें 6.67 inches की full HD plus super amoled with 120 hertz fast refresh rate वाली display दी जाएगी साथी corning gorilla glass victus की protection भी यहाँ पे आपको देखनी को मिल जाएगी साथी 10 bit वाली display है तो यहाँ पर आपको colors काफी अच्छे देखने को मिलेंगे performance की बात कर लेते हैं तो इसमें Qualcomm का Snapdragon 888 5G powerful chipset दिया जाएगा जो की 5NM technology पर best है तो performance भी यहाँ पर आपको काफी बहतरी देखने को मिलने वाली है इसके अलवा cameras की बात करें तो back में 108 megapixel का triple rear camera setup दिया जाएगा जिसमें 108 megapixel primary camera, 8 megapixel ultra wide angle camera और 5 megapixel macro camera का support दिया जाएगा वहीं front में in display center punch hole design में 16 megapixel की selfie camera का support दिया जाएगा memory variants की बात करें तो इसमें 3 variants आपको देखने को मिलेंगे पहला 8GB 128GB दूसरा 8GB 256GB और तीसरा 12GB 256GB जिसमें LPDDR5 RAM टाइप और UFS 3.1 storage टाइप का support दिया जाएगा अब दोस्तों battery performance की बात करें तो again 5000 इमेज की बैटरी दी जाएगी जिसमें 120 watts उपर fast charging का support दिया जाएगा इसके अलबा इस smartphone की कुछ अधर features की बात कर लेते हैं तो इसमें Android 12 out of the box रहने वाली है MIUI पर ये run करेगा साथी side mount fingerprint scanner का support, face unlock का support, harman kardon का dual history speaker, dual sim card slot यहाँ पे दिया जाएगा बट SD card का slot और 3.5 mm headphone jack का support आपको इस device में देखने को नहीं मिलेगा and finally इसकी Indian pricing की बात करें तो ये smartphone globally coach 54,000 रुपीज के आस पास launch हुआ था but इंडिया में 40 to 45,000 तक इसकी price जाने वाली है बाकि ये smartphone 19th January को इंडिया में launch होगा and ये Xiaomi का flexible smartphone है and features भी आपको यहाँ पर काफी अच्छी देखने को मिल जाती है बाकि आपका क्यों opinion है इस smartphone को लेकर नीचे comment box में जरूर बता है and ये video पसंद नहीं तो please एक like जरूर करें और अगर आप channel में ने तो please channel को भी subscribe कर ले बाकि मैं मिलता आपसे किसी और topics के साथ में next video में तब तक के लिए जैहींद वन्दमात